बिग बोस 14 निक्की तंबोली के बॉक्सर वाले एक्स बॉइफेंड सैनवाज आलम क्योगी एंट्री अब आएगा वाइल काड एंट्री का मज़ा सल्मान खान का सबसे विवादित रियल्टी सो बिग बोस 14 इन दिनों लगातार सुर्कियों में बना हुआ है घर में होने वाले विवाद जमकर सुर्किया बटो रहे हैं वहीं दूसरी तरफ सो के मेकर्स बिग बोस 14 को और भी ज़्यादा मज़ेदार बनाने की तैयारी में चुटे हुए आज बिग बोस 14 के गर में वाइल काड एंट्री होने जा रहे हैं के जरिये कवीता को सिंग नैना सिंग और सार्दूल पंडित गर में इंट्री करने वाले हैं इसी बीच खबरे आ रहे हैं कि निक्की तंबोली के एक्स बॉइफरेंड सहनवाज आलम भी बिग बोस 14 के गर में दस्तक दे सकते हैं सहनवाज आलम वोई शक्स है जिसके बॉकसर पर आईरन करकर निक्की तंबोली ने गरμें बखेडा कर दिया था निक्की तंबोली ने अपनी के बॉकसर को जीतने के लिए पूरे घरवाले से लडाई की थी इस दोरा निक्की तंबोली ने इस बात का भी खुलासा किया था कि वो अपने एक्स बॉइफेंड सैनवाज आलम को बिग बोस 14 के गर्में बहुत ही मिस कर रही है निक्की तंबोली के बात सुनकर सभी कंटेस्टन उनकी जमकर खिली उडाते नजराय थे लेकिन लगता है कि मेकरस ने उनकी बात को गंबिता से ले लिया है यही वज़ाए कि बिग बोस 14 में जल्दी शैनवाज आलम की वाहिल का एंट्री होने वाली है इस बात का खुलासा फिल्म और टीवी क्रिटिक्स साहिल अरुन कुमार सांध ने किया कुस्स में पहले इस साहिल ने ट्यूटर पर से नवाज आलम की एंट्री की जानकाई दी है बता दें की सैनवाज आलम एक जाने माने मोडल है जिन्होंने निक्की तंबोली को डेक्सन होगा वही फैंस का मानना है कि सैनवाज आलम की आने के बाद निक्की तंबोली का सच पूर